ये वीडियो इसलिए मुझे बनाना पड़ रहा है क्योंकि जो क्लास वाली वीडियो है हमारा वो सभी लोगों तक नहीं पहुंच पाता है। और महिला की तीन मेजर प्रॉब्लम है जो यहाँ पे देखिए, ये शोल्डर उतरने की प्रॉब्लम है जो ये वाली, ये प्रॉब्लम सबसे बड़ी प्रॉब्लम है महिला की। और दूसरा प्रॉब्लम जो है यहाँ पे झोल आना, और तीसरा प्रॉब्लम है यहाँ पे झोल आना, ठीक है। तो ये तीन प्रॉब्लम के बारे में मैं आज बात करूंगा और इस प्रॉब्लम को हमेशा हमेशा के लिए आपको फिक्स कर दूंगा। ऑलरेडी यह वीडियो क्लास के अंदर बन चुका है, वो वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वो भी जाकर आप देख सकते हैं। तो इसमें मैं शॉर्टकट तरीके से बताऊंगा, ज़्यादा कुछ घुमा फिरा नहीं करूंगा, आपको टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। उससे पहले आप सिर्फ देख लीजिए आप कि इसकी फिटिंग है कैसी armhole में, ताकि आपको भरोसा हो, विश्वास हो। देखिए यहाँ पे जो है ये, यहाँ पे थोड़ा भी आपको झोल नहीं दिख रहा होगा, जो कैसा होता है ये वाली ऐसा होता है। यहाँ पे देखिए बहुत सारे महिला में इस तरीके से आता है, ऐसा आता है, ऐसा आता है ना सभी लोगों को, जो इसमें नहीं है। और इसका मेन रीजन होता है शोल्डर नीचे आना और गला की सही कटिंग नहीं करना। मैंने इसमें बैक का कटिंग अलग तरीके से किया है और फ्रंट का कटिंग अलग तरीके से किया है, ठीक है। तो इस तरीके से है। तो यहाँ पे बिल्कुल भी झोल नहीं है। और यहाँ पे भी देख लीजिए, यहाँ पे कितना मस्त तरीके से बैठ चुका है, ठीक है। बहुत ही शार्प और साफ सुथरा है, सिलाई भी बहुत फिनिशिंग दिख रहा होगा आपको। इसमें सिर्फ मैं एक ही पॉइंट समझाऊंगा जो बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझने की ज़रूरत है। सिर्फ कटिंग कैसे करना है, मेथड क्या है, वही समझना है। इससे पहले वाली वीडियो में मैंने समझा चुका है, एक वीडियो में जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उसमें पूरा तरीका समझा चुका हूँ कि armhole और armhole में झोल आने का प्रॉब्लम क्यों आता है और शोल्डर क्यों उतरता है, ठीक है। लेकिन इसमें मैं डेडिकेटेड यानी स्पेशल बता रहा हूँ कि प्रॉब्लम क्या होता है, एक्चुअल प्रॉब्लम। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले हम बैक की कटिंग करेंगे। बैक की कटिंग करने के लिए मैं सिर्फ समझा रहा हूँ मेथड, ये मत कहिएगा कि कपड़ा ऐसे फोल्ड किया है, कपड़ा वैसे फोल्ड किया है। सिर्फ मेथड समझाऊंगा आपको कि कैसे आपको कटिंग करना है, ठीक है। एक सीधी निशान हम लगा लिए, समझ लीजिए, क्लियर डाउट। और जो यहाँ पे बैग में बढ़ाने का और घटाने का ये आपके ऊपर डिसाइड होता है कि आप बढ़ाते हो या नहीं बढ़ाते हो। इसमें मैं एक इंच जो है बढ़ा दूंगा। इससे क्या होता है कि पीछे की भाग नहीं उठता है। तो मैं स्पेशल क्लास वाली वीडियो की चीज़ इसमें बता समझा रहा हूँ आपको, ठीक है। एक इंच मैंने यहाँ पे बढ़ा दिया। सपोज कीजिए मैं इस मेजरमेंट के हिसाब से बना रहा हूँ, ठीक है। ये मेजरमेंट जो है हमारा ब्लाउज का लंबाई चौदह इंच है, शोल्डर जो है चौदह इंच है और अपर चेस्ट चौंतीस इंच है और फुल ब्रेस्ट जो है पैंतीस इंच है, ठीक है। कमर उनतीस इंच है, ठीक है। तो इसी के हिसाब से हम कटिंग आपको बताएंगे। सबसे पहले लंबाई की निशान लगाते हैं, तो एक इंच ये छोड़कर चौदह इंच है तो हम पंद्रह इंच पर निशान लगाएंगे। ध्यान से समझिएगा, क्योंकि आधा इंच ऊपर की मार्जिन और आधा इंच नीचे की मार्जिन, चौदह इंच। क्लियर डाउट? इस तरीके से समझिएगा।
और नीचे की लाइन सीधा होने के लिए क्या करना है वो भी समझिएगा। तो ये बैक का पार्ट है तो चौदह इंच हो गया। अब अगर आपका गला डीप है बैक का, यानी समझिए सात इंच से ऊपर है कोई भी बैक गला डीप है, और आपका शोल्डर सपोज समझिएगा शोल्डर आपका मेजरमेंट आया है बॉडी में चौदह इंच, अगर आप ब्लाउज से माप ले रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, आप उसी हिसाब से सेम बना दीजिए, ठीक है। लेकिन कटिंग की फार्मूला सिर्फ समझ लीजिएगा, मैं इसमें बॉडी के माप से बता रहा हूँ। चौदह इंच आपका अगर शोल्डर का माप आया है तो इसमें आपको क्या करना है, दो इंच माइनस करना है। दो इंच कौन सा माइनस करना है समझिएगा। यहाँ पे जब हम डॉट लगाते हैं समझिए साढ़े तीन इंच पे, और यहाँ पे हम एक इंच का डॉट देते हैं। जितना भी यहाँ पे डॉट देते हैं तो एक इंच इस साइड डॉट हो गया, एक इंच अपोजिट दूसरे साइड डॉट हो गया, तो ये दोनों डॉट मिला के एक एक दो इंच हो गया। तो यही दो इंच आपको शोल्डर में कम करना है। अब क्यों कम करना है आगे समझिएगा। दो इंच ये शोल्डर में कम करना है, प्लस डीप गला है तो इसके लिए एक इंच और कम करना है। तो कितना कम हो गया टोटल, तीन इंच आपका शोल्डर कम हो गया, ठीक है। चौदह इंच है, चाहे साइज कोई भी हो, सभी में आपको इसी में से कटिंग करना है अगर डीप गला है तो। समझ में आया कि दो इंच ए वाली और एक इंच और एक्स्ट्रा, यानी तीन इंच आपको शोल्डर कम करना है। तो हमारा शोल्डर जो है चौदह इंच है, इसमें से तीन इंच माइनस करेंगे ग्यारह इंच आएगा। ग्यारह इंच के आधा होता है साढ़े पाँच इंच, ठीक है। तो हम साढ़े पाँच इंच पे यहाँ निशान लगाएंगे, यहाँ पे निशान लगाएंगे, देखिएगा पाँच दूनी दस और एक ग्यारह, तो साढ़े पाँच इंच पे निशान लगाए। और एक इंच जो ए वाली मैंने डॉट दिया है, यही हिसाब से यहाँ पे भी हम एक इंच ऊपर करेंगे। अब एक इंच कैसे ऊपर करेंगे, पहले तो हम माप लेते हैं कि हमारा ट्वेंटी नाइन है तो उसका कमर कितना आएगा, ठीक है। ट्वेंटी नाइन है तो इसका कमर की चौथा भाग जाएगा सात पॉइंट पच्चीस आएगा। तो इसमें मैंने साढ़े तीन इंच ले लिया है और साढ़े तीन इंच यहाँ पे हो गया और पाव, पाव इंच ऐसा था पौने चार इंच, ठीक है। और एक इंच, डेढ़ इंच, दो इंच जो भी मार्जिन दे रहे हैं, मैं इसमें डेढ़ इंच के हिसाब से बताता हूँ, दो डेढ़ इंच ये मार्जिन दे दिया, एक्स्ट्रा मार्जिन हुआ ये वाला। तो एक इंच जो यहाँ पे मैंने डॉट के लिए दिया है बैग में, अगर आप डॉट नहीं देते हैं तो ये प्रक्रिया करने की ज़रूरत नहीं है आपको, ठीक है। तो डॉट एक इंच दिया है, वही एक इंच आपको यहाँ पे ऐसा निशान लगाना है, देखिए ऐसा, समझ गए। अब यहाँ से यहाँ आपको ऐसा उठा देना है, तब क्या होगा कि जब ये डॉट लगेगा यहाँ तक, यहाँ तक डॉट लगेगा तो ये वाला भाग नीचे आके स्ट्रेट हो जाएगा, एकदम स्ट्रेट हो जाएगा। हम्म, अब समझ लीजिएगा। तो ये आपको समझ में आ गया, और शोल्डर कैसे कम किया जाता है और क्यों कम किया जाता है वो भी समझ में आ गया। अब हम इसमें जो नेक की चौड़ाई जो देंगे वो अढ़ाई इंच यानी पाँच इंच देंगे। नॉर्मल ए सब में जैसे सब भी ब्लाउज में देते हैं उस तरीके से आपको ये देना है। बैग में सेम उसी तरीके से देना है, कुछ भी अलग नहीं करना है। जितने डीप गले में आप बनाते हैं या आप दूसरे वीडियो से सीखे होंगे किसी दूसरे के भी वीडियो से, अढ़ाई इंच, पौने तीन इंच या सवा दो इंच वही देना है आपको, ठीक है। तो हम इसमें अढ़ाई इंच दे रहे हैं, ठीक है। और ऐसे में आपको जो भी मर्जी हो दे दीजिए, मैं इसमें नौ इंच दे देता हूँ, ठीक है। और इधर पे अभी हम वो निशान नहीं लगाएंगे, गले के निशान नहीं लगाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे पौना इंच से लेकर एक इंच आपको शोल्डर डाउन करना है।
ठीक है, एक इंच ऐसा हुआ। तो अब यही वाला यहाँ पे भी डाउन करना है, देखिए, है, यानी शोल्डर जो होगा हमारा यहाँ से होगा। क्लियर डाउट। अब आर्म होल निकालने के लिए आर्म होल हमारा पंद्रह इंच है, तो अगर ये पैंतीस इंच है, थर्टी फाइव भागा छः, ठीक है, कितना हुआ पाँच पॉइंट तिरासी, तो पौने छः इंच हम रखेंगे, ठीक है, पौने छः इंच यहाँ पे होता है, ध्यान से देखिएगा, पौने छः इंच और ऐसा और ऐसा, ठीक है। तो हम आधा इंच, पाव इंच और कम करेंगे यहाँ पे, पाव इंच ये वाला कम करेंगे। क्यों कम करेंगे? क्योंकि यहाँ पे मैंने एक इंच एक्स्ट्रा मार्जिन दिया हुआ है, ठीक है, तो हम इतना सा और कम कर देंगे इसमें। हम्म, अगर आपने शोल्डर एक इंच एक्स्ट्रा नहीं बढ़ाया है ऊपर ब्लाउज में बैक की पार्ट, तो आपको ये वाला करने की ज़रूरत नहीं है, ये भी समझ लीजिएगा। अब हम इसको नॉर्मल शेप दे देंगे, ठीक है, तो ये नॉर्मल शेप में हमारा ये परफेक्ट हो जाएगा। अगर थर्टी फोर है आपका अपर चेस्ट, तो आप उसमें बैग में पाव इंच और कम देंगे, ठीक है, यानी समझिए आठ पॉइंट पचास आ रहा है, आधा इंच कम कर दीजिए। चलिए आधा इंच कम करेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगा, हम आधा इंच कम करते हैं इसमें, ठीक है। तो आठ पॉइंट पचास आया, यानी साढ़े आठ इंच आया है, तो हम इसको रखेंगे कितना, आठ इंच भैया रखेंगे, ठीक है, कितना रखेंगे, आठ इंच, ज़्यादा नहीं रखना है आपको, और डेढ़ इंच मार्जिन, ठीक है। तो ए और ए हम सीधा कर देंगे। देखिए बैग तैयार है कटने के लिए। गला की कटिंग अभी हम नहीं करेंगे, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। तो अगर इसमें आर्म होल कम या ज़्यादा करना है तो आप इसको कम या ज़्यादा नीचे कर सकते हैं। अब इसमें हम क्या करेंगे, इसके बाद आपको फ्रंट की पार्ट नहीं कटिंग करना है, ठीक है। इसमें हम पहले डॉट लगाएंगे, इसमें सबसे पहले हम डॉट लगाएंगे, फिर आगे बताते हैं प्रोसेस हम आपको। देखिए मैंने ये बैक के पार्ट में डॉट लगा दिया, सेम फार्मूला आपको भी करना है, इस तरीके से आपको डॉट लगा देना है। डॉट लगाने के बाद इसको हम मोड़ देंगे, ठीक है। अब मोड़ने के बाद क्या होता है कि जैसे आपने डॉट लगाया तो ये वाला भाग स्ट्रेट हो गया और ये ऐसा खींच लिया। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसको हम कट कर देंगे। देखिए यहाँ तक हमारा गला का निशान है, हम उससे थोड़ा सा पहले तक कट करेंगे इसको। देखिए यहाँ तक, हाँ यहाँ तक। अब इसको ऐसा हम छोड़ देते हैं ऐसा। अब फ्रंट कैसे कटिंग करना है वो समझिएगा। इसमें क्या हुआ कि जैसे ये कट हुआ ना, तो कट होने के बाद ये भाग गया। देखिए ये इतना भाग गया, इतना जो है ना, यही चीज़ जो है, यही पॉइंट आपको समझना है। इतना भाग गया तो हमारा शोल्डर कहाँ पहुँच गया, देखिए ये आ गया तेरह इंच, तेरह इंच आ गया। और बनते बनते ये अपने जगह पे चौदह इंच पे ये जाकर सेट होगा। ये ब्लाउज जो है ये चौदह इंच पे जाके सेट हो जाएगा शोल्डर, ठीक है। तो ये ऐसा हो गया। अब हम फ्रंट की पार्ट कैसे कटेंगे वो समझिएगा। फ्रंट के लिए एक कपड़ा लिया मैंने और इधर पे मैंने मार्जिन छोड़ दिया, समझ लीजिएगा। ये सिर्फ समझा रहा हूँ आपको, आप जैसे कटिंग करते हैं इसमें ये फार्मूला आपको अप्लाई करना है। आपने जो ब्लाउज देखा है वो इसी फार्मूले से blouse cutting किया हुआ है। ये मैंने मार्जिन दे दिया है।
आई और हुक पट्टी के लिए अगर आपने बैक में दिया है तो ये मार्जिन बैक में देना है, आपने अगर ये फ्रंट में दिया है तो ये मार्जिन फ्रंट में देना है, ठीक है। ये समझ गए। अब हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे ऐसा रखेंगे, देखिए यहाँ से यहाँ तक जहाँ तक कट नहीं किया हुआ है ये वाला भाग को आपको सीधा कर देना है। देखिए ऐसा सीधा, ठीक है, ये वाला भाग आपको सीधा करना है और कुछ नहीं करना है। और देखिए अब हम बताते हैं आपको कि क्या होता है। ये हमारा हुआ बैक का गला, ठीक है ना, और ये हम शेप दे दिए। आपको जो भी गला देना है आप दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा। देखिए इस तरीके से। अब आर्म होल में झोल क्यों आता है, मेन पॉइंट आपका ये है, ठीक है। आर्म होल में झोल क्यों आता है, तो ये तो हमारा क्लियर हो गया कि यहाँ से यहाँ तक आपको ये वाला जो है सीधा रखना है। लेकिन यहाँ पे जो है देखिए, देख सकते हैं आप कि ये वाला भाग गया है। कितना भाग गया है, लगभग एक इंच भाग गया है। तो अब हम इसी के आधार पर यानी समझिए कटिंग करेंगे। इसको हम शोल्डर जो है फ्रंट का शोल्डर वो यहाँ से कटिंग करेंगे, ठीक है। फ्रंट का शोल्डर यहाँ से कटिंग करेंगे और ये यहाँ जाएगा, देखिए, ठीक है। तो हम इसको निशान लगा देते हैं पहले ताकि आप लोग को समझने में दिक्कत ना हो। ये यहाँ तक हुआ। अब हम पहले एक गला कटिंग करते हैं। देखिए ये गला कट गया। अब कितना भाग गया वो देखिए, इतना भाग गया है, समझिए। गला कटने के बाद और ज़्यादा ये भाग गया है। अब शोल्डर हम माप कर आपको दिखाते हैं कि कहाँ पहुँच रहा है शोल्डर हमारा। परफेक्ट तेरह इंच पे पहुँच गया है, परफेक्ट, ठीक है। यहाँ पे तेरह इंच पे पहुँच गया है। अब हम यहाँ से मापेंगे, देखिए यहाँ से आपको कितना गला रखना है फ्रंट का वो देख लीजिए। यहाँ से हम फ्रंट का गला मापेंगे और ये चीज़, और फिर यहाँ से देखिए ऐसा एक गला जो है यहाँ से, सॉरी, देखिए ऐसा। इसमें क्या होगा कि फ्रंट का गला भी ख़राब नहीं होगा और यहाँ का झोल भी नहीं आएगा। तो अब दिखाते हैं आपको, ये ये गला मैंने जो है कितना मापा था, अढ़ाई इंच, लेकिन ये कितना हो रहा है हमारा, ये साढ़े तीन इंच गला हो रहा है, ठीक है। एक इंच भाग गया कि नहीं बताइए, अढ़ाई इंच और एक इंच साढ़े तीन इंच, साढ़े तीन यानी साढ़े सात इंच हो गया, साढ़े तीन का डबल सात इंच का गला हो गया, लेकिन वो कितना था, पाँच इंच का गला था, दो इंच बढ़ गया। तो यही मेन पॉइंट है, समझे। अगर आप फ्रंट का और बैक का गला दोनों सेम कटिंग करते हैं तो ये डॉट लगने के बाद बैक जो है वो अपने जगह पे भाग कर जाता है, लेकिन फ्रंट में कोई भी डॉट नहीं लगता है। इसके कारण ये जब इधर भागता है, ये वाला शोल्डर जो है जब इधर भागता है गला कटे होने के बाद बैक के साथ जब खींचता है तो ही यहाँ पे झोल आता है यहाँ पे, ठीक है। अब ये यहाँ पे है और ये ऐसा होगा तो यहाँ पे झोल तो आ ही जाएगा, ठीक है ना। तो ये ऐसा रहना चाहिए। समझ में आया क्लियर डाउट कि कैसे मैं बता रहा हूँ। इस तरीके से आपको कटिंग करना है। तो हम ये सब निशान लगाकर कट करके फिर आपको समझाते हैं एक बार। ये चीज़ आपको समझ में शायद से आ गया होगा, ठीक है। अब इसमें आप कोई भी blouse cutting कीजिए, आर्म होल का और गले का और शोल्डर का तरीका यही आपका होना चाहिए। नीचे की भाग आप किसी भी तरीके से कटिंग कीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक। चाहे आपका कटोरी ब्लाउज हो, चाहे प्रिंसेस कट हो, चाहे फोर टक्स हो, चाहे बेल्ट ब्लाउज हो, कोई भी ब्लाउज हो, एनीबडी, ठीक है, सबको आपको इसी तरीके से कटिंग करना है, ठीक है। तो देखिए हम कट करके बताते हैं आपको। देखिए इस तरीके से। अब आर्म होल जो है थोड़ा सा हम इसको गहरा कर देंगे, थोड़ा सा नहीं, आधा इंच गहरा करना है आपको ये, ठीक है। ये देखिए हो गया। अब मैं आपको समझाता हूँ पूरा तरीका। अब हम इसको रखेंगे ऐसा, ठीक है। ये देखिए गला कहाँ गया, यहाँ पे चला गया, बनते बनते वो अपने आप भाग जाएगा। और ये जो है बैक, अब इतना पे ब्लाउज आपका सेट होगा, बनने के बाद भी ब्लाउज यहीं पे सेट होगा, ठीक है। अब इसको हम ऐसा रखेंगे, देखिए यहाँ पे, तो ये अपने जगह पे गया, देखिए यहाँ पे, और ये भी अपने जगह पे गया, देख लीजिए ये भी अपने जगह पे गया। लेकिन अगर आप इसको ऐसा काटते थे, ऐसा ऐसा कटिंग करते थे, मैं समझा रहा हूँ आपको, देखिए इसको हम ऐसा कटिंग करते थे जहाँ हमारा फ्रंट का अढ़ाई इंच पे कटिंग हुआ था, तो ये जैसे बैक के साथ में ऐसे भागेगा तो ये ऐसा आ जाएगा। देखिए देखिए आया कि नहीं आया यहाँ पे झोल। यही प्रॉब्लम एग्जैक्ट सभी को होता है, ध्यान से समझिएगा, यही प्रॉब्लम। गला हमारा यहाँ पे कटा है एक इंच, और जैसे बैक के साथ में यहाँ आया तो ये यहाँ पे फुग्गा आना चालू हो गया, यहाँ पे झोल आना चालू हो गया। तो आशा करता हूँ कि आपको ये डाउट जो है ये वाली वो क्लियर हो गई होगी, आपको समझ में आ गया होगा कि आपको कैसे कटिंग करना है परफेक्ट ब्लाउज का, ताकि आपका आर्म होल का झोल नहीं आए। अगर आपको फिर भी डाउट्स आता है तो आप हमें कमेंट्स कीजिए, फिर मैं बताऊंगा आपको कि कहाँ पे आपका समस्या है, ठीक है। ऐसे हमें पूरी उम्मीद है कि आपको इस तरीके से ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ये मैं गारंटी देता हूँ, ठीक है। एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिए इस तरीके से, अगर आप माइंड के तेज होंगे तो इस चीज़ को आप अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। फिर मिलेंगे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।